Hi friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोग BHU session 2020 का पेपर सॉल्यूशन कर रहे थे, तो उसी के क्रम में आपका ये पार्ट 2 है। पार्ट 1 को हम लोगों ने छोटा कर दिया था, किस लिए? क्योंकि काफ़ी वीडियोज़ लॉन्ग हो रही थी, इसके वजह से कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे थे, तो जिसके कारण पार्ट 2 आपका ये दो भागों में इसको डिवाइड कर दिया गया इस पेपर को। चलिए, सभी पेपर आपको एग्ज़ाम के पूर्व मिल जाएंगे और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए और टेस्ट सीरीज़ को सॉल्व करते रहिए। प्रैक्टिस जितना करेंगे उतना ही अच्छा मार्क्स गेन होगा और एक अच्छी रैंक भी प्राप्त होगी। तो चलिए, 60 नंबर क्वेश्चन आपका डिस्प्ले पर है। पहला क्वेश्चन क्या है? 5 mg urea dissolved in 1 litre water will be how many ppm? 50 ppm। 50 ppm आपका दो बार दिया है ये, 0.5 ppm and at least 5 ppm। तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका 5 ppm। ppm का फुल फॉर्म क्या होता है? Part per million. Part per million is right answer of the ppm। Clear? अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Indore method of composting was proposed by William Guard, Albert Howard, Robert MC Carson और मोकीची ओकाडा। तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका एल्बर्ट होवार्ड। सी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Herbicide of urea derived group is isoproturon, 2,4-D, atrazine and at least simazine. तो इसका राइट आंसर है आपका आइसोप्रोट्यूरान। इसका दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है आपका सल्फोसल्फ्यूरान। सल्फोसल्फ्यूरान। क्लियर? अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Reflected type anti transparents is, इसका राइट आंसर है आपका कैलाइन। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Soil solution phosphorus is often called as, तो इसका राइट आंसर है आपका इंटेंसिटी फैक्टर। डी ऑप्शन आपका सही है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 65 नंबर। तो phosphorus fertiliser या पोटेशिक फर्टिलाइजर यहाँ पर नहीं दिया है, यहाँ पर फास्फोरस फर्टिलाइजर और higher efficiency in maize crop is applied at earthing up, silking stage या सोइंग स्टेज या टेसलिंग स्टेज। तो इसका राइट आंसर है आपका sowing time. Clear. Phosphorus fertilizer for higher efficiency in maize crop is applied at sowing time. Clear. Next question, in SRI system of rice intensification, age of seedling used as transplanting in, तो इसका राइट आंसर है आपका 8 to 15 days, लेकिन इसका एग्जैक्ट राइट आंसर है आपका 12 डेज। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 67, ratio between weight of water vapour and volume of air is specific humidity, relative humidity. Relative humidity को RH के नाम से डिनोट किया जाता है। Absolute humidity, vapour pressure deficient BPD। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है आपका एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। क्या है इसका right answer? Absolute humidity. Clear. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वाइट ऑफ मेज, जिसको हम कहते हैं white bud of maize is cause due to deficiency of iron, boron, molybdenum and at least zinc. तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका जिंक। जिंक की कमी से धान में कौन सा रोग लगता है, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए। और आपको यहाँ पर 2012 से लेकर के 2020 तक के सभी पेपर्स का सोल्यूशन कराया जाएगा और सही सही आंसर आपको यहाँ से दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Saksham is an important variety of Japanese mint, skirt tulsi, palmasola, potato. Clear. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है आपका जापानीज मिंट। क्लियर। इसका राइट आंसर क्या है? Japanese mint. Saksham is an important variety of Japanese mint. इसको बिल्कुल रट डालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the seed rate of TPS। TPS का टर्म क्या होता है? TPS का मतलब होता है true potato seed. TPS term given by doctor रामानुजम, रामानुजम। क्लियर। तो इसका TPS में इसका सीड रेट क्या होता है? तो पहला दिया है 100 से 150 किलोग्राम, इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। पहला दिया है 100 से 150 किलोग्राम, दूसरा दिया आपका 100 से 150 ग्राम, तीसरा दिया 500-700 ग्राम और तीसरा दिया 250 से 300 केजी। ये आपके केजी में दिए हैं जो कि गलत हैं। क्लियर। ये आपका जो ग्राम में दिया 100 से 150 ग्राम, ये आपका राइट आंसर है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 71 number, nitrogenous enzyme has iron and molybdenum is a ratio if. Clear. 10:1, 9:1, 12:1 and at least 7:1। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आपका 7:1। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, seed dispersal mechanism possessed by Bidens pilosa is present of long ovens, adhesive bulb in seed, adhesive seed of fruit and fleshy fruits. तो इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है adhesive bulb on seed. Next question है आपका, if the fluid portion of milk minus fast globules almost similar to skim milk, milk lipid, milk plasma, milk serum and hay. तो इसका राइट आंसर क्या है? Milk plasma. Clear. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, clot in boiling test is done. तो इसका राइट आंसर है आपका to determine the suitability of milk for heat processing. Clear. अब देखिए NTA किस प्रकार का क्वेश्चन पूछ रहा है, बहुत टफ क्वेश्चन पूछता है, ज़्यादा नहीं। थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो आप सारे क्वेश्चंस इसको कर ले जाएंगे। मोस्टली क्वेश्चन आपके टर्मिनोलॉजी पर डिपेंड रख रहा है। Which one of the following breed of the sheep has highest average wool production? Kadaknath, Deccani, Gurez and Lohi. तो इसका राइट आंसर है आपका लोही। लोही से ही फर्स्ट क्लोन बनाई गई थी। क्लियर। ये क्वेश्चन कई बार BHU ने पूछा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है calcium और phosphorus ratio in milk buffalo. तो इसका राइट आंसर है आपका A option 1.10। Clear. Next question है आपका 77 number, rate of genetic change of population due to selection of determined basically by. तो इसका राइट आंसर ये देखिए टर्मिनोलॉजी आपका पूछ रहा है heritability is right answer of the 77 number question. Clear. अब यहाँ पर देखिए choose the correct statement in relation of gravity method of cream separation. तो इसका राइट आंसर है आपका वेलोसिटी और rate at which fat globules rise insect as radius of fat globules decrease. Clear, आपका B option is right answer. Next question है which of the following constitute at highest density. Clear. अब इसका यूनिट क्या दिया है, किलोग्राम प्रति metre cube, sucrose, glucose, salt and protein. तो इसका राइट आंसर जो है आपका है साल्ट। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके optimum growth temperature for mesophilic bacteria. Mesophilic bacteria के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर पूछ रहा है, तो इसका पहला ऑप्शन है 20 से 40 डिग्री सेल्सियस, 5 से 60 डिग्री सेल्सियस, 50 से 70 degree Celsius and below 5 degree Celsius. तो इसका राइट आंसर क्या है, 20 से 40 degree Celsius optimum temperature for mesophilic bacteria. Clear. Miri breed of poultry belongs to, AP का मतलब होता है Andhra Pradesh and Assam, Madhya Pradesh and at least Gujarat. तो इसका राइट आंसर है आपका असम। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, a general rule on feeding concentrate as per 2 से 3 litres of milk is 1 kg feeding, 3 kg feeding, 5 kg feeding and 7 kg feeding. तो इसका राइट आंसर है आपको 1 kg feeding. Next question है, चलिए हम सेशन थोड़ा फास्ट करिए और कमेंट में ऑप्शन भी दीजिए।
कहने का मतलब है कि जो ऑप्शन सही है उसका नेम बता दीजिए या ऑप्शन दे दीजिए, क्योंकि इससे ये पता चलेगा कि हाँ आपका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ तक है। साथ में वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अन्य साथियों को जिनके पास ये वीडियो पहुँच जाएगी और उनको सलूशन इसका BHU previous year के सारे पेपर का सलूशन मिल जाएगा। साथ ही मैं ये कहूँगा कि सारे एजुकेशनल ग्रुप में भी आप अवश्य शेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ पर UPSSSC, UPCATET, ICAR, BHU और अन्य संबंधी जो भी जानकारियाँ हैं यहाँ पर आपको मिलते रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 83, moisture content for loose hay should be in the range of percent 19 से 22%, 25 से 28%, 29 से 35%, मोर देन 35%। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा 19 से 22%, 19 से 22%। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Choose the correct sentence. तो इसका राइट आंसर है skimming and dilution with the water rising the pH of the milk. Clear. Next question 85 number, rural development as a, यहाँ पर दिया फिलअप करने के लिए, is can notes overall development of rural areas with a view to improve the quality of life of rural people, concept, strategy, discipline and phenomenon. तो इसका राइट आंसर है आपका concept. Next question, being uninvolved and feeling leave me alone is nature of, फिर आपका स्पेस दे दिया है, of leaders, autocratic, democratic, benevolent and laissez faire. तो इसका राइट आंसर होगा आपका C option, laissez faire. Clear. Next question देखते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, Oblique top level administrator need high level of speaking skills, technical skills, human resource skills and conceptual skills. तो इसका राइट आंसर है आपका conceptual skills. Clear. Next question है 88 नंबर। 88 नंबर क्वेश्चन आपका, the established behaviour patterns for the members of a social system the define a range of tolerable behaviour and serve as a guide of standard for. फिर यहाँ पर आपका फिलअप दे दिया है, फिल करना है यहाँ पर। Members behaviour in a social system are known as norms is right answer of this question. यहाँ पर फिल करना है क्या, नॉर्म्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, the sequence stage of adoption should be AIETA is right answer of this question. Next question है आपका 90 नंबर। तो इसका आपको सीधे हम डायरेक्ट आंसर बता दे रहे हैं, ये आंसर इसका सही है। फिर आपका 91 क्वेश्चन आता है, तो 91 क्वेश्चन में आप स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग उस समय कौन सा स्टेटमेंट आपको देगा एग्जाम में वो आपको चूज करना होगा। इसमें सी आंसर इसका स्टेटमेंट सही है। कौन सा ऑप्शन सही है, तो आपका सी ऑप्शन सही है। स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आपका आंसर सही होना चाहिए। फिर आपका आता है 92, community development project was initiated on the recommended of. ये बहुत ही पॉपुलर और मोस्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो grow more food committee. Clear. अब 93 क्वेश्चन देखते हैं, तो इसका राइट आंसर है आपका ए। आपके पास BHU के PREVIOUS YEAR PAPER होंगे या नेट से डाउनलोड कर लीजिएगा साइट से, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगी, तो उसमें आप आंसर टिक कर लीजिएगा। फिर आपका आता है 94 नंबर क्वेश्चन। 94 में क्या है क्वेश्चन में, in India context meaning of the team extension and transfer of technology while in USA it is advisory work, rural guidance, education and capacitation. तो इसका राइट आंसर है 94 नंबर क्वेश्चन का एजुकेशन। एजुकेशन का मतलब होता है शिक्षा।
अब इसमें क्वेश्चन आपका ये है, कौन ऐसा वर्ड है जिसमें आपके 5 वावेल्स इंक्लूड हैं? 5 वावेल्स होते हैं, वो किस वर्ड में इंक्लूड हैं? 5 vowels in the sense A E I O U, जो बचपन में हम लोगों ने पढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 number, in autonomous established as level state level for providing consultancy in project planning, spiritual extension and management training, especially to ATM functionaries। तो इसका राइट आंसर क्या है? समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the philosophy of extension is to teach people how to think, not what to think, why to think and when to think। तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा आपका? ए एंड बी एच का होगा, how to think and not what to think, जिसमें आपका ए ऑप्शन सही है, A and B. Next question की तरफ बढ़ते हैं। 0 unity more than 0 less than 1, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो 97 का होगा आपका लेस देन 1। क्लियर। अब आप देख लीजिए इकोनॉमिक्स एक्सटेंशन और एंटोमोलॉजी से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर आपका आता है next 98 number, the statutory liquid ratio SLR is fixed by finance ministry, NABARD, SBI, RBI। तो इसकी जो फाइनेंस SLR fix करता है ये आपका RBI करता है। अब आप कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि RBI की स्थापना कब हुई थी। Next question, under perfect competition the demand curve of firm is shown by AR curve, BC curve, MC curve and AC curve। तो इसका राइट आंसर जो है वो है आपका AR curve. फिर आपका नेक्स्ट 100 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या है? The relationship among price elasticity of demand, marginal revenue AR। तो इसका राइट आंसर है आपका AD equal to AR upon slash AR minus MR। Clear. Next question है, 101 नंबर क्वेश्चन आपका है, scale of finance fixed by commercial bank, RBI, NABARD और डिस्ट्रिक्ट लेवल टेक्निकल कमेटी। तो इसका राइट आंसर है डिस्ट्रिक्ट लेवल टेक्निकल कमेटी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन 102 नंबर है आपका, in first stage of production elasticity of production remains less than 1, more than 1, less than 0 and equal to 1। तो इसका राइट आंसर है more than 1। Surplus plus equal to marketed surplus equal to marketable surplus. Next question है आपका 104 number, at zero level of production. तो इसका राइट आंसर है TC minus VC। Clear. फिर आपका 105 नंबर क्वेश्चन है, the decision what to produce is taken with help of law of substitution, law of demand, law of diminishing return. And next question है, नेक्स्ट ऑप्शन है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट प्रिंसिपल। तो इसका 105 नंबर का राइट आंसर क्या है? तो law of substitution, law of substitution. Clear. अब next question 106 number, at break even point, at break even point TR equal to FC plus VC। A option is right answer of this question. Next question 107, net capital ratio NCR जिसको हम कहते हैं, तो इसका total assets upon total liabilities. Economics में आप मेजर फोकस कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 108 नंबर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। If the rate of inflation is 5% is termed as creeping inflation, walking inflation, hyper inflation and running inflation. तो इसका राइट आंसर है आपका walking inflation. Clear. Next question है आपका, the black cotton soil of India are dominant by which soil order? Vertisol, entisol, inceptisol and oxisol. तो इसका राइट आंसर क्या है आपका? वर्टिसोल। क्लियर।
नेक्स्ट क्वेश्चन 110 नंबर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। In laterite soil SiO2 / Al2O3 ratio in is in which range? Less than 2, more than 2, more than 5 and 3 to 4। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका लेस देन 2। फिर आपका montmorillonite is an example of type of clay mineral 2:1, 1:2, 2:2 and 1:1। तो इसका मोंटमोरिलोनाइट का जो रेशियो होता है वो 2:1 होता है। क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, the comprehensive system of soil classification is popularly known as 7 approximation, 8 approximation, 10 approximation and 9th approximation. तो 112 नंबर का आपका राइट आंसर है जो 7th approximation. जिन लोगों को वीडियो क्लियर नहीं दिख रही है वे लोग 360p पर या 720p पर करके आराम से देख सकते हैं। यदि आपका कमेंट की रिप्लाई इसमें नहीं आती, क्योंकि ये प्रीमियर क्लास चलने के बाद उसमें आपकी जो कमेंट होती है वो हिडन हो जाती है, वो हमें भी नहीं दिखती बाद में, इसलिए अन्यथा की दशा में आप किसी दूसरे वीडियो या एंड स्क्रीन वाले वीडियो पे कमेंट करके जो भी क्वेश्चन आपके मन में है, जो भी डाउट है, या व्हाट्सएप करके हमसे संपर्क करके पूछ सकते हैं या उसको क्लियर कर सकते हैं। क्लियर। चलिए 113 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। Maximum fixation of potassium ions take place in the soil dominant which type of clay minerals? Illite, kaolinite, montmorillonite and halloysite. तो इसका राइट आंसर है इलाइट। क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is an example of sulphur oxidizing bacteria? तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन रहा, ये सभी लोग जानते होंगे, थियोबैसिलस। फिर आपका आता है next 115 question, the essentiality criteria was given by. तो इसेंशियलिटी ऑफ क्राइटेरिया जो दिया था उस वैज्ञानिक का नाम क्या है? Arndt and Stout, Barber, Brady and Cat Nelson. तो इसका राइट आंसर है आपका अर्नान एंड स्टाउट ने इसेंशियलिटी ऑफ क्राइटेरिया कब दिया था, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए।
Next question आपके आते हैं, in alkaline soil the exchangeable sodium percent should be less than 50%, less than 15%, 15% से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a soil has moisture content at 0.3 bar suction is 0.35 centimeter cube and 15 bar suction is 0.11 centimeter minus centimeter 3, what is plant available content? तो इसका राइट आंसर जो होगा आपका A option, 0.24 centimetre cube centimetre minus 3। Clear. Next question है आपका, a soil is medium in available nitrogen, the soil organic carbon content will be which range? तो इसका राइट आंसर है 0.5 to 0.7%। Clear. Next question, in neutron moisture meter the source of vast nutrients commonly used in americium and beryllium, americium and beryllium. अब नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आपका है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका, soil structure analysis is based on which type of following law? Stokes law, Darcy law, Fick's law, Lambert and Beer's law. तो इसका राइट आंसर है आपका स्टोक्स लॉ। क्लियर। यदि आपको PDF की ज़रूरत होगी तो आप हमारे ऑनलाइन एग्रीकल्चर क्लासेस या एग्री क्लासेस 573 सर्च करेंगे टेलीग्राम पे तो आपको हमारे चैनल का लिंक आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहीं पर आपको PDF प्राप्त हो जाएगी और इससे रिलेटेड काफ़ी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी अपलोडेड होते हैं, वो भी प्राप्त हो जाएंगे। और जैसे ही आपका BHU का एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है, ICAR का भी practice set चल रहा है और BHU का भी practice set चल रहा है, दोनों को अटेंड करते रहिए और अच्छे मार्क्स गेन कीजिए। Best of luck, thank you.